संदीप महेश्वरी एजुकेशन सक्सेस स्टोरी जाने माने मोटिवेशनल स्पीकर संदीप महेश्वरी के आज करोणों फॉलोज हैं आपने यूट्यूब अथवा अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर उनके मोटिवेशनल वीडियोज जरूर देखे होंगे लेकिन संदीप महेश्वरी आज इतने सफल कैसे बने और उन्होंने कितनी और कहां से पढ़ाई लिखाई की है इसे लेकर पूरी जानकारी हम आपको यहां देने जा रहे हैं बता दे की संदीप महेश्वरी एक मोटिवेशनल स्पीकर होने के साथ साथ अंत्रप्रणियोर और फोटोग्राफ़ भी है साथ ही वे अमजस्बजार.com नाम की वेबसाइट के CEO भी है जो की भारतिय स्टॉक इमेजेस का सबसे बड़ा कलेक्शन है उनके यूट्यूब चैनल में भी वर्तमान में 27 मिलियन से ज्यादा संदीप का जन्म 28 सितंबर 1980 को नई दिल्ली में हुआ था एक रिपोर्ट के अनुसार वे स्कूल के दिनों में बड़े शान्त स्वभाव के थे और उनके दोस्त भी नहीं थे 12 वी के बाद उन्होंने किरोनीमल कॉलेज से ग्रेजुएशन शुरू किया लेकिन व्यक्तिगत कारणों की इसके बाद 2006 में उन्हें इमेजेस बजार की स्थापना की ये कंपनी बेहत सफल रही और आज ये भारतिये तस्वीरों का सबसे बड़ा हब है इसके बाद संदीप ने अपना यूट्यूब चैनल शुरू कर लोगों को मोटिवेशन देना भी शुरू किया और उससे एन प्रभावित होकर न जाने कितने लोगों को जीवन में सही राह चुनने में मदद मिली है 1. सफलता का रहस्यत सुकराथ सुकराथ मोटिवेशनल स्टोरी इन हिंदी एक बार एक व्यक्ती ने महान फिलोसफर सुकराथ से पूछा की सफलता का रहस्यत क्या है What is the secret of success? सुकराथ ने उस इनसान को कहा की वह कल सुबह नदी के पास मिले वही पर उसे अपने प्रश्न का जवाब मिलेगा जब दूसरे दिन सुबह वह व्यक्ती नदी के पास मिला तो सुकराथ ने उसको नदी में उतर कर नदी गहराई की गहराई मापने के लिए कहा वह व्यक्ती नदी में उतर कर आगे की तरफ जाने लगा जैसे ही पानी उस व्यक्ती के नाग तक पहुँचा पीछे से सुकराथ ने आकर अचानक से उसका मुह पानी में दुबो दिया वह व्यक्ती बाहर निकलने के लिए जट पटाने लगा कोशिश करने लगा लेकिन सुकराथ थोड़े ज़्यादा स्ट्रॉंग थे सुकराथ ने उसे काफी देर तक पानी में दुबोए रखा कुछ समय बाद सुकराथ ने उसे छोड़ दिया और उस व्यक्ती ने जल्दी से अपना मुह पानी से बाहर निकाल कर जल्दी जल्दी सांस ली सुक्रात ने उस व्यक्ति से पूछा जब तुम पानी में थे तो तुम क्या चाहते थे व्यक्ति ने कहा जल्दी से बाहर निकल कर सांस लेना चाहता था सुक्रात ने कहा यही तुम्हारे प्रश्न का उतर है जब तुम सफलता को उतनी ही तीवर इच्छा से चाहोगे जितनी तीवर इच्छा से तुम सांस लेना चाहते है तो तुम्हें सफलता निश्चित रूप से मिल जाएगी दो, प्राचीन समय में विद्यारती गुरुकुल में रहकर ही पढ़ा करते थे बच्चे को शिक्षा ग्रहन करने के लिए गुरुकुल में भेजा जाता था बच्चे गुरुकुल में गुरु के सानिध्य में आश्रम की देखभाल किया करते थे और अध्ययन भी किया करते थे वर्दराज को भी सभी की तरह गुरुकुल भेज दिया गया वहाँ आश्रम में अपने साथियों के साथ घुलने मिलने लगा लेकिन वह पढ़ने में बहुत ही कमजोर था गुरुजी की कोई भी बात उसके बहुत कम समझ में आती थी इस कारण सभी के बीच वह उपहास का कारण बनता है उसके सारे साथी अगली कक्षा में चले गए लेकिन वो आगे नहीं बढ़ पाया गुरुजी जी ने भी आखिर हार मान कर उसे बोला बेटा वर्दराज मैंने सारे प्रयास करके देख लिये है अब यही उचित होगा कि तुम यहाँ अपना समय बरबाद मत करो अपने घर चले जाओ और घरवालों की काम में मदद करो वर्दराज ने भी सोचा कि शायद विद्या मेरी किस्मत में नहीं है और भारी मन से गुरुकुल से घर के लिए निकल गया गया दोपहर का समय था रास्ते में उसे प्यास लगने लगी इधर उधर देखने पर उसने पाया कि थोड़ी दूर पर ही कुछ महिलाएं कुए से पानी भर रही थी वह कूवे के पास गया वहाँ पत्थरों पर रसी के आने जाने से निशान बने हुए थे तो उसने महिलाओ से पूछा ये निशान आपने कैसे बनाएं तो एक महिला ने जवाब दिया बेटे ये निशान हमने नहीं बनाएं ये तो पानी खीचते समय इस कूमल रसी के बार-बार आने जाने से ठोस पत्थर पर भी ऐसे निशान बन गए हैं वर्दराज सोच में पढ़ गया उसने विचार किया कि जब एक कोमल से रसी के बार-बार आने जाने से एक ठोस पत्थर पर गहरे निशान बन सकते हैं तो निरंतर अभ्यास से में विद्याग्रहन क्यों नहीं कर सकता वर्दराज धेर सारे उत्साह के साथ वापस गुरु को लाया और अथक कड़ी मेहनत की गुरु जी ने भी खुश होकर भरपूर सहयोग किया कुछ ही सालों बाद यही मंद बुद्धी बालक वर्दराज आगे चलकर संस्कृत व्याकरन का महान विद्वान बना जिसने लगुसिधान तकॉमुदी, मध्यसिधान तकॉमुदी, सारसिधान तकॉमुदी, गिर्वन पदमंजरी की रचना की दोस्तों अभ्यास की शक्ती का तो कहना ही क्या है? यह आपके हर सपने को पूरा करेगी अभ्यास बहुत जरूरी है चाहे वो खेल में हो या पढ़ाई में या किसी और चीज में बिना अभ्यास के आप सफल नहीं हो सकते हो अगर आप बिना अभ्यास के केवल किसमत के भरो से बैठे रहोगे तो आखिर में आपको पच्तावे के सिवा और कुछ हाथ नहीं लगेगा इसलिए अभ्यास के साथ धैर्य, परिश्रम और लगन रखकर आप अपनी मंजिल को पाने के लिए जुच जाए बिन्दरा की जिद और जुनूर ने उन्हें इस मुकाम पर पहुँचाया है बैंकोक में हुए वर्ल्ड शूटिंग चैंपियंशिप में बिन्दरा की टीम मेट रही इंटिनेशनल शूटर श्वेता चौदरी ने कहा कि बिन्दरा ने जो कहा वह कर दिखाया श्वेता मामूली अंतर से ओलंपिक टीम में जगह बनाने में नाकाम रही श्वेता ने बताया कि बिन्दरा ओलंपिक गोल्ड के लिए पिछले चार साल से अन्वरत मेहनत कर रहे थे बिन्दरा ने जो कहा वह कर दिखाया ऐसे बदलीग दुनिया श्वेता बताती है कि एथिन्स ओलंपिक के बाद अभिनव के व्यवहार में चेंज आया एथिन्स ओलंपिक में पदक हासिल न करने के बाद ही उन्होंने निश्चे कर लिया था कि वह अगला मौका बीजिंग ओलंपिक नहीं गवाएंगे एक स्मरन सुनाते हुए श्वेता ने कहा कि बैंककॉक में वल्ड चैंपियंशिप के दौरान जब भारतिय टीम के अन्य शूटर शाम को शेहर घूमने गए थे बिंद्रा जिम में एक सरसाइज कर रहे थे शायद अभिनव को एथिन्स ओलंपिक में पदक नहीं जीतने का सदमा ऐसा लगा कि उनके व्यवहार में काफी परिवर्तन आ गया उसके बाद से वह रिजर्व रहने लगे इसके पहले वह साथियों के बीच आकर हसी मजाग करते थे इसके बाद वह लगातार विदेशों में जाकर प्रैक्टिस करते रहे श्वेता ने बताया कि बिंद्रा ने स्वयम ही अपने लिए प्राइवेट कोच पादक लॉजिस्ट वह फिजियों नियुक्त किया था इसके बावजूद छोटी प्रतियों गिताओं में उनके मैडल न जीतने पर कई बार उनकी आलोचना भी है परन्तु उनको जानने वाले जानते थे कि अभिनव में वक्षमता है जो वक्त आने पर बड़ी प्रतियों गिता में अवश्य दिखेगा उनका टारगेट उलम्पिक ही था चार अब्दूल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को तमिलनाडू के एक गाव धनुशकोडी में हुआ था इनके पिता मच्छुआरों को किराये पर नाव देते थे कलाम ने अपनी पढ़ाई के लिए धन की पूर्ती हितु अकबार बेचने का कार्य भी किया डॉक्टर कलाम ने जीवन में अनेक चुनोतियों का सामना किया उनका जीवन सदा संधर्शी रहने वाले एक ऐसे व्यक्ति की कहानी है जिसने कभी हार नहीं मानी तथा देश हित में अपना सर्वस्व न्युचावर करते हुए सदा उत्कृष्टा के पत पर चलते रहे 71 वर्ष की आयू में भी वे अथक परिश्रम करते हुए भारत को सुपर पावर बनाने की और प्रयासरत थे भारत रतन दॉक्टर अब्दुल कलाम भारत के 11 वे राश्ट्रपती बने वे भारत रतन से सम्मानित होने वाले तीसरे राश्ट्रपती हैं भारत के मिसाइल कार्यक्रम के जनक डॉक्टर कलाम ने देश को अगनी एवं पृत्वी जैसी मिसाइले दे कर चीन एवं पाकिस्तान को इनकी रेंज में लाकर दुनिया को चौका दिया एक बार Air Force के पाइलेट के साक्षातकार में नौवे नमबर पर आने के कारण कुल आठ प्रत्याशियों का चैन करना था उन्हें निराश होना पड़ा था वेरिशिकेश बाबा शिवानंद के पास चले गए एवं अपनी व्यथा उन्हें सुनाए बाबा ने उन्हें कहा बाबा शिवानंद का कहने का अर्थ ये था कि असफलता से निराश होने की आवश्यक्ता नहीं यहां सफलता आपकी दूसरी सफलताओं के दुआर खोल से